आज की वीडियो में मैं आपको सुपर स्ट्रेची बाइंड ओफ सिखाऊंगी जो के हम यूजिली काटर की रिच को बाइंड ओफ करने के लिए इस्तमाल करते हैं ये बाइंड ओफ स्ट्रेची होता है इस वज़ा से ज्यादा तर शॉल्स या फिर बाइंड ओफ करने के लिए इस्तमाल किया जाता है जिनकी रिच हमने गाटर में बनाई होती है जिनका बॉर्डर गाटर में होता है शॉल्स का स्काप्स का या फिर बाइंड ओफ करने के लि करेंगे यह मैं आपको दिखाऊंगी थोड़ा सा ट्रिकी है अगर आप और से देखेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा कैसे यह हमारे पास काटर की रेच और मेरे पास अपने काम की राइट साइड सीधी साइड के उपर मैं बाइंड ओफ कर लही हूं आपने रेगुलर ग करना है सेच फरण लैग में डालके ऍसको नेट किया अब आपने इसको ट्विश्ट करके लेफ्ट नीडल पे डालना है इस तरहा से रागा आपका यह वर्किंग यान पीछे की तरफ होना चाहिए अब आपना एपने अपनी राइट नीडल पर्लवाइस फरेंट के डाल यह धागा आपके पास पीछे था तो इसको भी नेट कर लिया और इसको डॉप कर दिया दोनों स्टिचेश को तो यह हमारे पास बाइंड ओफ हो गया एक स्टिच अब हमने फिर अगले अगला सिच बाइंड ओफ करना है तो इसको ट्विस्ट करके लेफ्ट नीडल पर डाला राइट नीडल को पर्ल वाइज इंसर्ट किया अगला स्टिच पकड़ा इस तरह से और फिर इसको नेट कर लिया फिर ये ट्विस्ट इट हमने लेफ नीडल पर डाला पर्ल वाइज नीडल इंसर्ट की अगले स्टिच की फ्रांट लाइज को पकड़ा और इसको निट कर लिया और इसी तरह हमने सारे स्टिचिस को बाइंड ओफ कर लिया और इसको निट कर लिया और इसका है ये देखें ये बाइंड ओफ होने के बाद भी इसकी जो रिज है वो गाटर की तरह ही नजर आ रही है इसके अंदर आपको कोई बाइंड ओफ के चेंड नहीं नजर आएगी ये हमने आइसलेंडिक बाइंड ओफ के साथ बाइंड ओफ किया है और ये हमने रेगुलर बाइंड ओफ के साथ बाइंड ओफ किया है दोनों गाटर की बाइंड ओफ है और ये देखें इसमें आपको ये चेंड नजर आ रही है बाइंड ओफ की जबके इसके अंदर गाटर क रिज ही बान रही है यह स्ट्रैची है और यह इतना स्ट्रैची नहीं है मैं उमीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए फायदा मन साबित होगी नेक्स्ट वीडियो तक अल्ला हाफिस